नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel के ऊपर। आज हम लोग एक और आपके लिए एक यूनिक वीडियो लेके आ रहे हैं दोस्तों। आपको इस वीडियो के अंदर हम लोग दिखाएंगे कि कैसे हम लोग ने इस गणपति जी की जो फाइबर मूर्ति है उसके ऊपर एकदम ब्राइट सिल्वर फिनिश दिया है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग ने एकदम सही सुना है, हम लोग ने एकदम ब्राइट सिल्वर फिनिश और सिर्फ और सिर्फ स्प्रे प्रोसेस से दिया है। आप इस वीडियो के साथ पूरी लास्ट तक बने रहिए और इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। ये जो प्रोसेस होता है दोस्तों, इसको हाइड्रोक्रोम प्रोसेस बोलते हैं और ये हमारी कंपनी की मशीन है, हाइड्रोक्रोम मशीन। इस मशीन से आप plastic, rubber, fibre, statue, resin, कोई भी नॉन मेटेलिक आइटम या मेटेलिक आइटम, उसके ऊपर आप गोल्ड और सिल्वर फिनिश एकदम 24 कैरेट जैसा गोल्ड फिनिश दे सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप लोग ने देखा कि कैसे ये सिंपल प्लेन पीस है, हम लोग इसको आपको पूरा प्रोसेस करके दिखाएंगे कि कैसे इस पीस के ऊपर हम लोग सिल्वर फिनिश कर देंगे। ये जो पूरा प्रोसेस होता है दोस्तों, ये पूरा का पूरा स्प्रे प्रोसेस होता है और बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव होता है, क्योंकि इसमें जो खर्चा आता है एकदम नॉमिनल कॉस्ट आता है। जैसे कि आप देख सकते हो, हम लोग ने ग्लास के ऊपर किया है, सेरामिक के ऊपर किया है, फाइबर के ऊपर किया है, छोटी-छोटी मूर्तियों के ऊपर किया है। तो ये जो हमारा सेटअप है दोस्तों, ये बहुत ही सस्ता है और इसके अंदर आप बहुत बड़े लेवल पर काम कर सकते हो। जैसे कि आप लोग ने देखा, हम लोग ने फाइबर की मूर्ति के ऊपर एक ब्लैक का स्प्रे कर दिया है और इसको अच्छी तरीके से सूखने आपको देना है। अच्छी तरीके से सूखने के बाद में फिर इसके ऊपर प्रॉपर प्रोसेस स्टार्ट होगा दोस्तों। ब्लैक स्प्रे होने के बाद में सबसे पहले आपको अच्छी तरीके से इसको वॉश करना है, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस होता है दोस्तों, इसके अंदर वॉशिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अगर आपने पीस को अच्छी तरीके से क्लीन नहीं किया, साफ सफाई नहीं रखी अच्छे तरीके से, तो फिनिशिंग बराबर नहीं आएगा। तो पहले हम लोग ने ब्लैक स्प्रे किया, हमारा सेकंड स्टेप होता है एक्टिवेटर स्प्रे। ये एक्टिवेटर जो होता है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है। तो इसको आपको एकदम प्रॉपरली स्प्रे करना है पूरे पीस पे, सब जगह पे, स्लोली स्लोली। एक्टिवेटर होने के बाद में हम लोग फिर से पीस को अच्छी तरीके से वॉशिंग करेंगे और वॉशिंग करने के बाद जो हमारा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है that is silver spray process, वो उस पर हम लोग फोकस करेंगे और वो एकदम ध्यान से आपको प्रॉपरली करना है। तो अभी हम लोग अपना सिल्वर क्रोम का जो प्रोसेस है दोस्तों वो स्टार्ट करेंगे। जैसे कि आपने देखा, अभी जो पीस ब्लैक है ये स्लोली स्लोली सिल्वर के पीस में बदल जाएगा, इसमें ब्राइट सिल्वर का फिनिश आएगा। आप देख सकते हो कि पीस किस तरीके से चमक रहा है, पीस का कलर चेंज होता जा रहा है, एक सिल्वर के अंदर फिनिश बदलता जा रहा है इस पीस का। तो ये जो प्रोसेस है दोस्तों, ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है। एक्टिवेटर के बाद में आपको प्रॉपरली सिल्वर क्रोम स्प्रे अच्छी तरीके से स्प्रे करना है और जितना आप प्रॉपरली अच्छी तरीके से स्प्रे करोगे उतना वाइटनेस शाइन और ज़्यादा बढ़ता है। सिल्वर क्रोम होने के बाद दोस्तों हम लोग अच्छी तरीके से इसको सोप वॉश करेंगे। उसका रीज़न ये होता है, जो भी सिल्वर का सॉल्यूशन का जो पावर होता है वो अच्छी तरीके से पीस पे से निकल जाए और पीस एकदम न्यूट्रलाइज हो जाए, एकदम नॉर्मल लेवल पे आ जाए। और वो सोप वॉश होने के बाद में हम अच्छी तरीके से इसको नॉर्मल वाटर से वॉश करेंगे और उसको अच्छी तरीके से सुखा देंगे।
पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद में दोस्तों ये हमारा फाइनल फिनिश है आपके सामने। आप देख सकते हो कि इसकी जो वाइटनेस है, शाइन है, बहुत अल्टीमेट लेवल की है दोस्तों। हम लोग इसको कैमरे के अंदर कवर नहीं कर पा रहे प्रॉपरली, इतना वाइटनेस और शाइन है इस पीस के अंदर। तो आप लोग ने पूरा प्रोसेस देखा कि कैसे हम लोग ने पीस के ऊपर ब्लैक किया, एक्टिवेटर किया, सिल्वर स्प्रे किया और सिल्वर स्प्रे होने के बाद में हमारा पीस रेडी हो चुका है। आप इस पीस को जब आप मार्केट में बेचते हो दोस्तों तो आपको टेन टाइम्स ज़्यादा पैसा इसके ऊपर मिलता है, क्योंकि मार्केट में इस चीज़ का डिमांड एक बहुत बड़े लेवल पे चल रहा है। ये हमारा पूरा सेटअप है दोस्तों। ये सेटअप से आप प्लास्टिक, रेजिन, फाइबर, किसी भी मेटेलिक, नॉन मेटेलिक आइटम के ऊपर गोल्ड और सिल्वर का फिनिश दीजिए। ये जो पीस का साइज़ है दोस्तों, ये छः बाई छः इंच की मूर्ति है और इसके ऊपर हम लोग ने पूरा जो प्रोसेस किया है स्टार्ट टू एंड, पूरे प्रोसेस का जो खर्चा आया है लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास आया है और हम लोग ने पूरे पीस के ऊपर एकदम ब्राइट सिल्वर फिनिश इसमें दे दिया है। तो आप समझ सकते हो कि कितना सिंपल और इजी प्रोसेस है और जब इसको मार्केट में आप सेल करते हो तो ये कम से कम दो से ढाई हज़ार रुपये के रेंज में बिकता है। तो ये हमारी कंपनी का पूरा डिटेल है दोस्तों, हमसे कांटेक्ट कीजिए, पूरी डिटेल लेने के बाद हमारी कंपनी में विजिट कीजिए, ये सेटअप लगा के ऑल ओवर इंडिया काम कीजिए। थैंक यू दोस्तों।